हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? भाई इतनी ठंड में तो चाय और कॉफ़ी का मज़ा ही कुछ और है। कोई बैठे बैठे पिला दे तो बात ही अलग है। और इतनी झागदार Instant coffee जो फटाफट बन जाए, हाय कहाँ मिलेगी बैठे बैठे। तो चलिए फिर आज मैं आपको बताती हूँ कि जल्दी से जल्दी Instant coffee cappuccino कैसे बनाई जा सकती है घर में, वो भी ढेर सारी झाग के साथ। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। ये हमने यहाँ coffee powder लिया है, तो चार चम्मच हम coffee powder यूज़ कर रहे हैं। आप कोई भी चम्मच यूज़ कर सकते हैं मेजरमेंट के लिए, पर याद रखिए जिससे आप कॉफ़ी नाप रहे हो उसी से शक्कर भी मेजर करें। तो यहाँ पे चार चम्मच हमने कॉफ़ी ले ली है और उसी के अकॉर्डिंग हम आठ चम्मच यहाँ पर शक्कर लेंगे। ये हमने यहाँ पे आठ चम्मच शक्कर ले ली है। तो कॉफ़ी एक चम्मच, शक्कर दो चम्मच, एक मग कॉफ़ी के हिसाब से। तो अब हमें क्या करना है, इसमें हम थोड़ा सा गर्म पानी डाल देंगे। गर्म पानी इसलिए ताकि जब हम इसे फेंटे तो वो आसानी से शक्कर इसमें मिल जाए। तो यहाँ पे चार चम्मच हमने गर्म पानी लिया है। अब इसको पहले चम्मच से लेकर अच्छे से इसमें मिला लेंगे। इस तरह से इसको फेंट लेंगे और फिर ये देखिए हमारा फिट गया है, थोड़ा सा थिक हो गया हो गया है, पर अभी उतना नहीं जितना हमें चाहिए। तो अब क्या करेंगे, अब हम इसमें ब्लेंडर यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे ये ब्लेंडर लिया है मैंने, जिसे हम इसमें चलाने वाले हैं इस तरह से। पर अगर आपके पास ये नहीं है तो इसकी जगह आप हैंड विस्कर जो अंडा फेंटने वाली मशीन वो होती है, आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैंने इसका इस्तेमाल किया है, जिससे ये बहुत ज़्यादा थिक और क्रीमी हो जाएगी अभी थोड़ी देर में। इसको हमें मुश्किल से तीन साढ़े तीन मिनट तक इस तरह से ब्लेंड करना है, चलाना है। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक बीटर है तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए ये हमारी कॉफ़ी जो है वो बीट हो चुकी है, इतनी बढ़िया क्रीमी झागदार हुई है। ये देखिए आप खुद देख रहे हैं इसका कलर जो है पूरा का पूरा चेंज हो चुका है और ये झागदार हो चुकी है। तो अब सबसे बेस्ट इसका पार्ट क्या है कि आप इसे दो हफ्ते तक फ्रिज में इस तरह बना के स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आपको पीना हो तो आप इसको इंस्टेंटली फ्रिज से निकालिए, दूध गर्म करिए और उसमें इसे मिक्स करके अपनी कॉफ़ी को तैयार कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसे इसमें स्टोर कर लिया है और अब जब पीना होगा तब ठीक इसी तरह इसको बनाया जा सकता है। ये देखिए पहले हमने कप लिया है, कप में हमने ये दो चम्मच अपना जो क्रीमी है वो इसमें ऐड कर दी है, कॉफ़ी वाली क्रीम। ये देखिए, और अब हम इसमें दूध डालेंगे, गरम दूध जो कि हमने बॉईल करके रखा हुआ था। और इसमें मैंने आधा चम्मच चीनी भी मिलाई है। ये देखिए कितनी झागदार, बस खाली दूध हमें ऊपर से डाल दिया और देखिए कितना अच्छा, कितना क्रीमी क्रीमी तैयार हो गई है, बिल्कुल रेस्टोरेंट जैसी झागदार।
जो हम लोग फालतू पैसे वेस्ट करते हैं ना खूब कॉफ़ी पर, हमें अब नहीं करना पड़ेगा। घर में आप इंस्टेंटली बनाइए फटाफट। और देखिए ऊपर से मैंने इसमें कोक पाउडर डाल दिया है, आपके पास हो तो आप वो डालिए, नहीं तो आप coffee powder भी डाल सकते हैं। और देखिए हमारी cappuccino coffee जो है वो बिल्कुल रेडी है पीने के लिए। तो अब हम एक दूसरी विधि से भी बनाते हैं, जिनके पास हैंड ब्लेंडर नहीं है और इलेक्ट्रिक बीटर नहीं है तो वो इस विधि से बना सकते हैं। इसके लिए हमने मिक्सी ग्राइंडर लिया है छोटा वाला, ये तो सभी के पास होता है। तो इसमें मैंने coffee powder डाल दिया है, दो से तीन चम्मच coffee powder डाला है और Sugar भी वही आपका क्वांटिटी रहेगी। ये देखिए चार चम्मच हमने Sugar ऐड कर लिया है इसमें और थोड़ा सा पानी डालेंगे हम इसमें। पानी बहुत ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे, दो से तीन बड़े चम्मच पानी काफ़ी है। ये देखिए अब इसको हम क्या करेंगे, ग्राइंड कर लेंगे अच्छे से, ताकि जो हमारा मिक्सचर है वो बिल्कुल महीन हो जाए। आ, ये हमारा उस तरह से जिस तरह हम लोग इलेक्ट्रिक बीटर या ब्लेंडर से हमने अभी किया था उतना थिक तो नहीं होगा, पर हाँ हमारा जो मिक्सचर है वो थिक हो जाएगा। तो अब ये नहीं कि हाँ दस बारह सेकंड से ज़्यादा हम इसको मिक्सी में चला देंगे तो और ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा, ऐसा नहीं करना है। ये देखिए हमारा जो मिक्सचर था वो गाढ़ा हो चुका है, बस इतना ठीक है, बहुत ज़्यादा हमें नहीं चलाना है और इससे ज़्यादा भी ये गाढ़ा होगा भी नहीं। ये देखिए ये कॉफ़ी क्रीम हमारी तैयार है फटाफट वाली। और अब हमने ये बर्तन जो है वो दूध वाला गरम करने के लिए रख दिया है। तो जब तक इसमें किनारे किनारे उबाल आए तब तक हमें वेट करना है। ये देखिए ये अब शुरू हो रहा है किनारे किनारे उबाल आना। तो ये देखिए ये उबलने लगा है। आप चाहे तो इसमें शक्कर भी डाल सकते हैं, अगर आप थोड़ी ज़्यादा मीठी पीते हो तो। वैसे थोड़ा सा ऐड करना ही पड़ेगा, आधा चम्मच शक्कर आप ऐड कर सकते हैं। और इसके बाद हमने इसमें ये कॉफ़ी मिक्स डाल दिया है और उसके बाद हमें लगातार इसे इसी चम्मच से एक दो मिनट तक ऐसे ही चलाना है। ये देखिए इस तरह से फेंटेंगे ना तो हमारी कॉफ़ी में झाग जो है ना वो बहुत ही अच्छा आएगा। ये देखिए इसी तरह से फेंट के मैंने इस तरह झाग इसका बना लिया है और अब इसे हम कप में सर्व कर लेंगे। हमारी जो इंस्टेंट कॉफ़ी है वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में। ये थोड़ा ऊपर से डालेंगे तो और अच्छा इसका रिजल्ट आएगा। ये देखिए ये कितनी झागदार और क्रीमी क्रीमी कॉफ़ी तैयार है। आप फालतू में आप रेस्टोरेंट में पैसे वेस्ट मत करिएगा, जब भी पीना हो घर में इसी तरह बनाइए और सबको पिलाइए। तो ये दोनों जो मेथड मैंने आपको बताए हैं वो आप भी ट्राई करिएगा और मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। आप लोग कमेंट करना भूल जाते हैं, तो कमेंट करके ज़रूर बताइए और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। और cappuccino coffee इस ठंडी में आपके लिए। Thank you, bye bye.